है है अप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है और जैसा कि आप देख रहे हैं हम अपने यूट्यूब चैनल पर जो आपको जो अलग-अलग कंपनी जैसे आपका बैक्टेल हो गया के आपका अलग एक इंटूदी है और यह धिया आपकी सीजूदर इस्टुडेंट्स के लिए होते रहे हैं तो आज की जो वीडियो से मैं कुछ आपको टेक्निकल और एचार इंटूस एलेटेड कुछ टिप्स में आपको देना चाहरा हूं तो उसको लेकर के वीडियो जो है मैं आपके सामने रख रहा हूं तो जो बच्चे ऐन केंपस में या फिर आपका जो बच्चे ऑफ केंपस प्लेशबिशन करें मतलब जो फाइनल यर में है या आगे फाइनल में आएंगी या फिर जो बच्चे पास आउट हो चुके हैं मैकेनिकल और इसकी जो अलायड बांच तो उनके लिए भी यह जो बहुत important है तो आज की वीडियो में कुछ टेक्निकल टिप्स ज़ीक्निकल इंटर्वी ये उससे लिटिट कुछ टिप्स में आपको दूंगा और जो आपका HR इंटर्वी होगा उससे रिलेटर कुछ टिप्स में आपको देना चाहूंगा जो कि आपको आपके on campus में या फिर अगर आप on campus में selection नहीं होता और off campus में आप जाते हैं तो वहाँ पर भी ये tips जो आपको काफी helpful रहेंगी आपके job selection को लेकर के तो आज की वीडियो बहुत important है चलिए इसको स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले हम जो technical जो इंटर्वी जिस आपका जो भी selection criteria है तो आपका उसमें एक round होगा technical interview का और ये round तो आपको face करना ही पड़ेगा job के लिए ठीक है ना तो जब आप इस round में पोचेंगे तो आपको कुछ important बाते हैं जो मैं बताना चाहूंगा और ये freshers के लिए हैं ठीक है ना freshers मतलब on campus में अगर आप हैं तब भी और अगर आप on campus में आपका selection नहीं हुए अब आप pass out हो गए हैं और आप off campus में आप try कर रहे हैं बाहर जो ये companies try कर रहे हैं तो वहां के लिए भी आपको ये video जो है बहुत जादा आपको help करेगा और support करेगा ठीक है तो अब वह technical tips क्या है वह मैं आपको बताता हूं तो सबसे पहली चीज़ आप हमेशा ध्यान रिखिए जब भी आप किसी भी technical company के किसी इंटरव्यू के लिए आप जाते हैं तो सबसे पहले आप जो है कोशिश करें कि वह जो company है ठीक है सबस कोई भी company है अग manufacturing process उनके यहां होते हैं कौन-कौन से departments उनके यहां पर है ठीक न तो उनकी जो website है तो आप कोशिश करें कि उस company की जो है website को आप जरूर अच्छे से एक बर study करें देखिए कि वह company क्या है कैसे काम करती है कौन-कौन से department है हो सकता है कि कुछ component tools या manufacturing के बारे में कुछ बताया ह तो company जो है अपनी website पे काफे सारी information देखे रखती है तो सबसे पहले आपका काम यहीं होना चाहेगी अगर कोई company आपको अपनी इंट्रूश के बलाती है तो सबसे पहले उस company का जो profile है उस company के profile को उसकी website को जो है एक बार view जरूर करें ठीक है सबसे पहली चीज़ आपको य जो है company में जो है इंट्रूश के लिए आप पहुंच गए हैं तो सबसे पहला उनका जो रहता है आपका जो resume है अपने resume को अपने CV को जो है आप बहुत अच्छे से study कर लें क्योंकि जब आप interview के लिए सामने बैठेंगे technical interview सबसे पहले वो tell me about yourself पूछेंगे पहला question ही रहत है वो आपके resume को study करते हैं कि आपके resume में जो उस company से related कोई चीज अगर है तो वो कौन सी है अगर आप mechanical में है तो fresher है तो उसमें जो भी आपके resume होगा वो directly आप से उसके बारे में discuss करेंगे तो अपने resume में आप जो भी चीज़ आप लिख रहे हैं आपको उसके बारे में ब देखें आपसे उस चीज के बारे में पूछने लगें या सबस्वाज आपने डाल दे कि मुझे catia डाल दिया प्रोई डाल दिया और अपने खाली autocad आपको आता है catia प्रोई आपको आता नहीं है और अपने autocad से पूछ के सीधर वो प्रोई और catia के बारे में आपसे questions रखें तो रजीम में हमें सब positive रखें और उसमें वही चीज लिखें जो आपको अच्छे से आती हो ठीक है क्योंकि आपका रजीम में आपका first impression होता है क्योंकि जो interviewer है उसके सामने आपका resume रहेगा उसके बाद आप उनके सामने आएंगे तो आपके resume को बहुत अच्छे स study करेंगे तो आपको अपने resume जो भी लिखना है वही लिखें जिसमें कि आपको अच्छे से knowledge हो ठीक है दूसरी बात यह हो गई अब लेते हैं इसमें थर्ड पॉइंट थर्ड पॉइंट क्या होगा जो थर्ड पॉइंट रहेगा आपका वह रहेगा आपका subject knowledge suppose आपने resume जो भी लिखा हुआ है तो उसमें से वह देखके आपसे पूछेंगे और उसमें भी होता है कि आपका जैसे कि आप अपनी percentage अगरा बताएंगे तो उसके बात जो सीज़ा हो सकते हैं आपके best subjects कौन से हैं और best subjects के अंदर जो है आपको at least two subjects ऐसा रखने ही अपने आपको कि अगर पूछ लिए जैसे अगर कोई किसे पूछे कि आपके two best subjects को उन से हैं तो आप बता हुए कोई भी सब्सक्राइब बता सकते हो mechanical का या अपने production का या industrial engineering का तो at least two subjects ऐसे होने चाहिए जिसमें आपको depth knowledge कैसी knowledge हो depth knowledge अपको depth knowledge होने चाहिए अच्छी आपको मतलब समय कुछ भी पूछ आपको पता होना चाहिए बता हो सब्सक्राइब मशीन ड्राइंग मेरा best subject है या machine design मेरा best subject है साथ है manufacturing process मेरा best subject है तो अगर मैं manufacturing का बोलता हूं तो what is manufacturing यह पूछ लिए what is machine क्या होती है what is structure क्या ह यहां को यह के तो होता है और यह मशीन यह कौन कोन से प्रस फॉपरेमिक्ष जटी होते हैं ast account कोन से ड्रेक्श सकते हैं के लिए बातार मेरे पूछ सकते हैं तो कहने के मतलम है कि जो भी subject आप बताने जा रहे हैं उसमें आपको जो है दो subject तो ऐसे रखने हैं जिसमें कि आपको बहुत अच्छी knowledge है क्योंकि subject से इसलिए मैं क्यारा हूँ क्योंकि जब आप fresher होते हैं तो आपके पास कोई industrial experience नहीं होता है उन campus में चैर आप आफ नहीं हैं लेकिन कोई experience आपके पास नहीं है तो जाहिद सी बात है वह आपके subject knowledge पे ही आपको सबसे पहले judge करेंगे कि आपका subject knowledge जो भी subject आप उनको बता रहे हैं उनमें आपकी कितनी अच्छी पकड़ है और अगर ऐसा होता है कि आपने जो भी दो subject बो अगर वहां भी अच्छा feedback देनी कोशिश करते हैं तो फिर उसमें आपके जो है पर select होने के chance जो है वो बढ़ जाते हैं ठीक है यह आपको तीसरी पाइट है technical interview के लिए जो मैं आपको बता रहा हूं आपको इस चीज़ पे बहुत अच्छी से focus करना होगा ठीक है चलिए अब इसके बाद जो है हम लेते हैं point number four point number four जो है मेरा यह भी बहुत important point है आपने point number four में आपने जो भी industrial visits की है पहली चीज़ सपोँज आपने को इंडिस्ट्रि विजट की है वन डे की टू डे की तो उस इंडिस्ट्रि विजट के बारे में एक report आप जरूर बनाकर रखें अपने पास कि आपने उस इंडिस्ट्रिल विजट में क्या देखा क्या कि आपने आपकर experience गें किया और क्या आपको knowledge मिली ठ थीक है ना तो यह चुत्था पॉइंट है क्योंकि आपके रेज्जूम भी जरूर होगा अगर आपने इंडर्स्टिल विजिट किया है उसके बाद नेक्स पॉइंट है पांचवा आपका उसमें मीनी प्रोजेक्ट आपका जो मीनी प्रोजेक्ट क्या रहा उससे इंडर्स्टिल को सकते हैं या उस मीनी प्रोजेक्ट को आपको कितना टैम लगा आपकी गुरूप में आपका क्या काम था तो इस तरह कोशन पूछे जा सकते हैं मीनी प्रोजेक्ट में तो वो आपको पता होने चाहिए ठीक है तो mini project को भी अच्छे से study का रहे हैं अपने, अपना work को ध्यान रखी कि मैंने उसमें क्या काम किया था, ऐसे आपका major project होगा, कि major project में आपने, उसका title क्या है, उसका purpose क्या, उस project का applications क्या है, और उस project में आपका क्या rule रहा, उस project में आपने problem को कैसे phase क्या, कोई एक problem आप explain करक और इस पूरे project को अपने, कितने time duration ने complete किया, आपकी बाकी जो team के member से, उनका क्या-क्या role था, इस project को पूरा कंडे में, और finally इस project का conclusion क्या निकला, ठीक है ना, तो ये सारे चीज़ आपके major projects में, और आपके minor projects में, पूछी जा सकती है, ठीक है, उसके अलावाद जो है, आ आपने सबको मैंने AutoCAD किया हुआ है, ठीक है ना, AutoCAD किया हुआ है मैंने, या फिर मैंने जो है, कोई design का को दूसरा software किया हुआ है, जो additional knowledge है, उसमें सबसे questions वगएरा, आप put up किया जा सकते हैं, तो वो आपको अच्छे से, उसका knowledge होना, अच्छे से, अच्छे से, अच्छ हैं, जो कि हमेशा project आपके fresher level पे questions में पूछा जाता है, उसके बाद, next उसमें आता है, कि भई, क्या नामे, आप जो है, मतलब, अगर आपने कोई industrial training की है, आपने, industrial training की है, वो माहने रखती है, industrial training में, आपने four week की की है, या आपने six week की की है, तो उस company के बारे में, उस company का profile, उस company का turnover, और उस company का जो working profile है, उसके बारे में, वो company क्या काम करती है, क्या part बनाती है, कैसे बनाती है, तो उस industrial training को आपने बहुत अच्छे से पढ़ना है, बहुत अच्छे से उसका detail में, depth knowledge की साथ उस company, जहापने आपने training की है, उसकी depth knowledge आपको होनी चाहिए, जिससे कि अगर वहां से कोई question पूछा जाता, तो आपको अच्छे से पता होना चाहिए, तो जो आपका technical interview है, उसमें यही सारे points हैं, जो कि बहुत important हैं, आपके selection को लेकर के technical round के अंदर, ठीक है ना, technical round में जो मोटी मोटी बाते मैंने आपको बताई है, अगर आप इन सभी parameter को अच् हैं, तो 90% chance है कि आपका वहाँ पर जरूर selection होगा, ठीक है ना, क्यूंकि जितने भी interview अगर आप मेरे YouTube channel पर जाएंगे, तो वहाँ पर आप देखेंगे, तो maximum questions जो है fresher और आपका off campus placement fresher level पर, या on campus placement में, इसी में, इन ही questions पूछे गए हैं, ठीक है, चलिए, अब आगे हम बात करते हैं, HR interview की, अब अगर HR interview की बात की जाए, तो HR interview में, जो questions पूछ जाते हैं, सबसे पहला आपका, उनका question है, tell me about yourself in detail, आपको जो है, सबसे पहले अपना नाम, अपने बारे में, अपनी education qualification with percentage, वो साथ में year, कौन से year में की है, वो सारी आप चीज़ वहाँ बतावग उनको explain करके, ठीक है ना, दूसरा question उनका फिरी रहता है कि आपके family background, आपका जो है family background क्या है, ठीक है ना, तो family कोई समझ नहीं कोशिश करते हैं कि, आपको job का कितना requirement है, तो वहाँ वो देखते हैं कि family में कौन-कौन है, एक हम genuine information दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है तो बिलकुल बताईए, ठीक है कि आपके siblings कितने, आपके brother sister कितने, वो क्या कर रहे हैं अभी, तो उसके बारे में question पुछा जाता है, उसके बात जो है, फोर्थ question उनका रहता है कि आपको यह job क्यों दी जाए, ठीक है ना, इस job के बारे में आपको कहां से पता लगा, ठीक ह लगा आपने डालता है कि मुझे music सुनना बहुत पसंद है, वो पूशन लग जाए कि अच्छा आपको music western culture का पसंद है, कि आपको जो है, इंडिन के सबसे music पसंद है, वो गाना किसे ने गाया था, उसमें से question पूछते हैं, तो जाहर से बात है, अपना कोई भी, आप जो भ कंपनी में आपको work दे जाए तो इस company में आप 5 सार बाद अपना को कहां देखते हैं, ये question हो जाता है, आपकी strength की, आपकी weakness किया है, ठीक है न, अगर कोई आपका case study दे जाते है, case study मतलब सब्सक्राइब कहते है कि ए भाई, एक line है, एक line पे जो है, एक machine breakdown हो गई है, और बा करने देने वाले हैं, खाल लंच में आपको उन में से जो है, दो बंदे आई नहीं है, एक की बंदा से रिस्क करने वाला है, तो महाँ पर lunch time का proper time में complete करने के लिए, आप महाँ पर क्या process follow करेंगे, तो case study tab का कोई एक दम है पर आपको कोई question मिलेगा, जिसको कि आपको के मोटे मोटे questions जो है, HR में पूछी जाते हैं, तो आप इस तैप ए questions को भी बहुत अच्छे से prepare करें अपने लिए, ठीक है ना, तो आपका HR में इसी type के मोटे मोटे questions रहते हैं, जो की आपको बहुत help करेंगे, आपकी selection criteria में, ओके, इसकी बाद मैं कुछ आपको बताना चा चैनल पर मिल जाएंगे, जिसमें आपका BPCL का interview आपको मिल जाएगा, IGL कंपनी का interview आपको मेरी YouTube चैनल मिल जाएगा, बैक्टल कंपनी का मिल जाएगा, होंडा कंपनी का interview मिल जाएगा, हीरो मोटर कॉप कंपनी का interview आपको मेरी YouTube चैनल मिल जाएगा, सुब्रोज कंपनी का मिल जाएगा आपको Danceo कंपनी का इंट्रवी आपको मेरे YouTube चैनल पर मिलेगा Mearoti Suzuki कंपनी का inट्रवी टीविय स्वी मोटर कंपनी का inट्रवी आपको मिल जाएगा मेरे YouTube चैनल पर और Escort company और आपका Diardo Scientist B के जो की कोशंच हैं उनकी वीडियो सें वो आपको बारे जाएगा इनसें पना क्या आप आपको लियुट कि मिल जाएगी और आप इन सभी इंटेविस को वाच का रहेंgenए तो आप आप देखेंगे कि जो मोटी मोटी बाते मैंने आपको बता ही हैं ये बाते भी जो हैं उन सभी इंटर्यूज के अंदर आती हैं और बागी किस टैप की लिंक तो आप गराल की कन्पनी करोंगे चुशे वर में क्या इनष पूचे की जया करते हैं आपको मेरी इसिजी baकर के इनष्चेम को watch कर सकते हैं और आप देख सकते हैं कि जो मोटी मोटी बात है मैं आपको बताई हैं वो कहने घोंफिर के वो सभी बाते जो हैं आपको वहां दिखाई देंगी चाहिए चलिए इसके बाद जो मैं थोड़ा से आपको help करना चाहूंगा अगर आप mechanical से हैं उसके अगर आप अपनी प्रिपेशन करना चाहते हैं तो यह मेरी एक e-book है जो कि आपको Amazon पर मिल जाएगी और मेरा जो ऑनलाइन डिजिटल बुक स्टोर है इंस्टा मोजो पर महापर भी आपको e-book मिल जाएगी तो Amazon से भी आप इस बुक को जो है soft copy में e-book है तो soft copy में इसको आप वहां से purchase करके download कर सकते हैं और बहुत कम rate में मैंने किताब रखी है जिसे की बिच्चों को जो है लेने में को दिक्कत ना है और उनको पता लए कि mechanical companies में जो technical questions जो है किस type के पूची जाते हैं तो मैंना explanation के साथ में वहापर उनकी answer दिये हु तो आप वहां से जाके ले सकते हैं अपने preparation को strong करने के लिए दूसरा जो book है वो आपका DRDO उमें scientist B को लेके mechanical का जो entry हुए हैं अभी तक और उनमें जो questions put up किये गाए हैं अभी तक इस students से mechanical engineering या उसके लाइड़ बांची से students से उनसे तो वो questions with explanation मैंने जो हुहाँ पर explain की है तो टोटल इसमें 300 questions हैं अब आप यह मैं सोचना कि scientist B के बच्चों से पूचे गए हैं तो यह उन्हीं के लिए उनकी लिए तो है ही है लेकिन technical interview में technically mechanical से बच्चों से कहीं से कोई question पूचा आ सकता है तो यह book भी जो है बहुत अच्छी है इसमें direct interviewers में questions पूचे हैं इसमे questions मैंने दी हैं with answers दी है explanation के साथ में तो इसमें 300 questions है अगर आप इस book को purchase करना चाहते हैं तो इसको बहुत ही कम rate मैंने book रखी जिससे की बच्चे इसको purchase करके अच्छी कर सकें तो यह book भी आपको जो है Amazon पे मिल जाएगी और जो मेरा online digital book store है इंस्टा मोज़ों पर वहाँ से आप इस बुक को PDF की form में डाउनलोड कर सकते हैं और इंस्टा मोज़ों आप लेना चाहते हैं तो वहाँ पर Kindle पर आप इसको पर्चेस कर सकते हैं और वहाँ से इसको पढ़ सकते हैं ठीक है चलिए इसकी बाद जो है next book जो है जो की मेरे दौरा लिखे गई है How to prepare for getting your dream job अपनी preparation करनी चाहिए तो dress code को लेकर के interview को लेकर के return test को लेकर के ठीक है selection को लेकर के तो वह सारी चीज़े जो है मैंने इस book में बताई है तो यह book भी जो है इसको मेरी जो है Amazon पर मिल जाएगी और यह उसका link दिया हुआ है और आप चाहिए तो उसको जो मेरे इस्टाम और जो ऑनलाइन डिचल बुक स्टोर है वहाँ से पाप इसको पर्चेस कर सकते हैं ठीक है और इसी book का जो हिंदी edition भी मैंने निकाला है जो बच्चे हिंदी में इसको पढ़ना चाते हैं वह हिंदी में भी इसको ले सकते हैं और इसका भी जो link है Amazon पर मिलेगा ebook की form में है तो आपको kindle store पर मिलेगी वहाँ से लगते है Amazon से और आपको अगर PDF की form में लेनी है तो आपको इंस्टामोजो पर जाना पड़ेगा जो मेरा online digital book store है तो वहाँ स आप इसको purchase कर सकते हैं तो आप Amazon से लेते हैं तो Amazon पर आपको ebook को kindle store पर आप इसको download option मिलेगा आपको वहां से इसको पड़ सकते हैं फिर soft copy को download करके और अगर आप इंस्टामोजो पर जाते हैं मेरे online digital book store वहाँ पर आप इसको PDF form में अपने mobile में अपने सेव कर सकते हैं और PDF को फिर आप जब चाहिए जब आप कमन गया तब उसको आप कहीं भी पड़ सकते हैं सभी books आपको इस form में मिल जाएंगी इसके लाव और ही बहुत सारी books हैं जो कि आपको Amazon पे मिल जाएंगी और मेरे online digital book store मिल जाएंगी जो कि आपकी प्रपेशन आपको काफी आप कर दें जो कि companies के जो freshers level पर जो इंटर्वीज हुएं उनसे भी के link जो है इस video के description आपको मिल जाएंगे आप वासे जाके उन्हें इंटर्वीज को watch कर सकते हैं और में technical में क्या questions पूचे गए इन companies में उनसे वो काफी help मिलेगी और HR में HR round में क्या questions पूचे गए उसमें वो काफी help और किया उसके light branches की जो companies हैं उनके interviews आपके सामने मैं लाने की कोशिश करूँगा I hope so इस video से वो काफी healthy लोगी मिलते हैं and next video में okay thank you